कि यह दुबारा मैंने उसी पीस से किया था कि अभी मैं उसको खोलना नहीं है इसके बारे में आपको मैं बाद में बताऊंगा यह बहुत जरूरी चीज है ठीक है आप पूरा वीडियो देखना तब ही आपको पता चलेगा वाट्सप काईस कैसे हूँ मैं हूँ आपकर अभी रही बॉलॉग 777 तो वेलकम तो माइड न्यू वीडियो और आज मैं आपको बहुत ऑच्छी सी वीडियो बहुत अमेजिंग वीडियो बनाने वाला हूं जो आप देखके हिरान हो जाओगी ठीक है यह जिए घन आज हम बननाने वाले और मैं आपको बनाना सिखाने वाला ह बहुत ही असाल पिखे से Ronald क aynı की 1 अहुद ऑर यह आपके गर पर ही बहुत सारा स्मान पढ़ा हो उस समान के साथ जी गान बन बन जाएगी ये गो एक बॉतल है यह अब कर अगो बन जाती है यह पाइब है उसे ये बन जाती है, बहुत असान त्रीके से बन जाती है, एक फैविकुक चाहिए आपको, एक या दो फैविकुक चाहिए, ठीक है, बहुत असानी से बन जाती है ये गण, ठीक है, जिखाता हूँ कैसे इसको बनाएंगे, ठीक है, चलो चलते हैं बनाते हैं इसको, तो चाहिए प्लंबर वाली जो पानी के लिए यूज़ करते हैं ठीक है यह एक इंची के आदी की भी चल सकती है ठीक है और यह हमारा ट्रिगर है वह आप किसी भी तरह बना सकती हो अपने कोडिंग ना भी बना तब भी चल सकता है वह यहां पे लगा लेना लाइटर चाहिए ठी ले लिए ठीक है और पांच रवे दस रवे की भी मिल जाती वह भी अप लिख सकते हो और एक यह बाएर चाहिए ठीक है और इसमें जो जिसके साथ हम साउंड करेंगे फ्यूल जो होता है वह कारबाइट होगा वह बहुत जरूरी चीज है आप पूरा वीडियो देखना मैं है नहीं तो आप को बिल्कुल नहीं पता चलेगा तीक है आपका गंड़ जो है काम नहीं करेगी फूरा देखना पड़ेगा फिर का म करेगी अपकी गणा तो बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ठीक है तो हमने डक्कन खोल दिया ठीक है इसका भी कोई काम नहीं है नहीं प्लायर दोस्त कटर भी दो एक ठीक है यह नहीं चाहिए हुझे और यह प्लास की देखे ठीक है सबसे पहले हम यह फाइप लेंगे यहां पर लगा लगा है ठीक है और हां जो फैवी क्या है यह बच्चों बच्चों के हाथ में नहीं लगनी चाहिए ठीक है समझें यह बहुत देंजिर होती है इसको खोलेंगे अभी सबसे बहले इसको खोलेंगे इसको अंदर से सिर्फ अंदर से काड़ना है अब कटर से भी काड़ सकते हूं और मेरे पास अभी कटर नहीं है तो इसका जुगाड करने लगाओं ठीक है यह शेक बन गया ठीक है तो इसको इसमें न ऐसे शेक कर लेना ठीक है और यहां पर लगाना इसको ऐसे ठीक है अभी में लगा के बिताता हूं कैसे कोशिश करना पूरा सीधा लगे है ठीक है और गाइस देखो इस तरह से आपने इसमें डखकन फिट कर लेना ठीक है और क्यूंकि यह हमारी बोटल यहां पे लगी ऐसे ठीक है अब लग रहे है थोड़ी थोडी थोड़ी कर दिए ऐसे पिट कर लेंगे अब इसका ट्रिगर में ठीक है चलो टेकर ना थे लाइट अब रा लाइट का ये वाला हिस है ना जो इसको यहां से इसको निकालना है ठीक है हमें ये वाला हिस्सा चाहिए बस और कुछ नहीं चाहिए इसका ये वाला ठीक है और इसकी हमतार थोड़ी ची काट लेंगे यहां से अब ये वायर लेंगे इसको भी निकाल लेंगे यहां से कोशिश करना इधर आफ कोशिश करना सिंगल वायर हो सिंगल है ना सिंगल वायर हो यह आपको यह एक सिक्स होती ना वायर वह यह से मिल जाएगी और बिजली की दुकान पर जाना इतना इसे चाहिए कम भी हो ज्यादा चक्कर कोई नहीं है उसको बोला है सिंगल वायर चाहिए ठीक है यह भी आपको पाच-दसवर्पे में मिल जाएगी और जो मैंने लाइटर से निका और इसको थोड़ा जादा चील लेना क्योंकि यह इसके उपर पूरी इसको लिपेटना है ऐसे और यहां से ना दोनों को इस तरह से दोनों ता अपने वायर जो है उसको क्नेक्ट कर लेना ठीक है और उपर से टेप भी कर देना वह भी मैं आपको दुखता हूं किसे आपको दुखता है तो यहां पेना दोनों वायर वे तोड़ा सरकट लागे शोट चरकट दिखाए यह दिखाए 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 आब यह दिखो बस यही इसका काम है ठीक है यह हमारा ट्रिगर तो तयार हो गया आप ट्रिगर लगाते हैं इसको इसको कार लेते हैं आप तो फ्रेंट्स वीडियो पूरा देखना तब ही आपको पता चला है क्योंकि कई बार छोटी-छोटी डटेल होती है कई आप गन बनाना चाहोगे तो फिर आपको चली नहीं ठीक है आपको पूरा देखोगे क्योंकि छोटी-छोटी चीजें जो मैं बता रहा हूं फिर यह आपकी जो गन है चलेगी बाइदेवे आपकी गन नहीं चलेगी अभी दिखो मैं आपको एंपोर्टन बात बताना चाहत हो अगर आप ट्रीकर बनाओ अगे ठीक है इसका डिस्टंस कितना रखना कितना इसमें गैप रखना है ठीक है वह आपके लिए कोई ज्यादा राखते का गाम रखते का उसके लिए तरीक में पास तरीका है आपने मांचिस की टिप्भी लेनी है उसको आदा काट ले ठीक है और दोनों वायर को क्या करना है है यहां पर रख लेना बस और कुछ नहीं करना यहां पर रख लिया है है ठीक है है कि अब इसको एक माचिस की तीली आदी लगा के इसका गैप बन गया उपर से कर दो टेप कि ये अलग ना हो ठीक है ये देखो हमारा ट्रिगर रेडी हो गया है अपने इसाब से वायर को थोड़ा आगे बीचे कर लेना और आपका ट्रिगर जो है सैट हो जेगा अब देखो ठीक है ट्रिगर हमारा सेट हो गया अब इसको बोटल पे लगाते है ठीक है और गाइस हमने ट्रिगर यह हमारा ट्रिगर जो इसका हैंडल पकने मारा लाता है ऐसे करके ठीक है और हमने यहां पे लगा दिया है इसको फैक्यूट के साथ वो भी लग चुका है ठीक है अभी इस और गाइस यह देखो हमने अपना ट्रीगर भी बना लिया ठीक है अब लग रही है यह गन देखो अभी अभी तो आपको यह सिंपल लग रही है अभी हम इसको चिला के भी दिकाएंगे ठीक है अब हरान हो जाओगे कि यह जुगाडू गन है ठीक है और आवाज देखना साउंड देखना इसका कितना प्यारा होगा ठीक है और एक चीज मैं आपको बताने वाला था मैं आपको भो भी बताता हूं कि यह चलती है कारबाइट से कारबाइट करने और यह रहा कारबाइट ठीक है यह आपको मिल ज तो यह पत्थर साय पर है इसको ठीक पथर निये कारबाइट है वह तो पत्थर जैसा है और इसके शम्याल ना जड़ा थोड़ी बड़ी अजीब शी उती है बहुत ही गंदी यह पर इसमेल उते पढ़ी बहुत गद्धी बहुत गद्धी स्मेल होती है इसको ना लिफाफे में डालके ऐसे किसी डिब्बे में बंद करके रखने अगर आपने नाना रखा तो यह वह इसका पॉडर बन जाएगा इसको डब्बे में रखना है अगर ना रखा तो यह पॉडर बन जाएगा सारा ठीक है इसको ऐसे टाइट करके रखना है जितनी जरूट पड़े उतना ही निकालना है अभी मैं आपको बाहर जाके निकाल के बताता हूं या रूम में ना अंदर सारे स्मेल हो जाएगी तो चलो बाहर इसका ना टेस्ट करते हैं अभी गरन अपनी का और यह भी निका बाहर जाते हैं मेरे चैनल को जाएज जाए लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर देना बहुत मेंनत लगते यह वीडियो बनाने में ठीक है तो चलते हैं बाहर दैसी यह देखो हमने बाहर रखा था यह कैसे पोडर बन गया है इसलिए इसको इसमें रखना है डिबे म अधिक है थोड़ा सा यह भी पच्चा है अब इस थोड़ा सा पानी डालने थोड़ा साही जादा नहीं है दो की बूने ठीक है और इसको इसमें ऐसे लगा देना है ठीक है चलो अब भी आपको और यह देखना यह गन का कितना दवाका था ठीक है बहुत जवरदस्त गन है और आप यह सिंपली घर पे भी बना सकते हैं बहुत असान है यह गर पे इसमान पड़ा हुआ था उससे ही हमने बनाई थी जे जुगाडू गन यह देखो एक पाइप था बोतल थी और एक लाइटर के साथ हमने ट्रिगर बनाया और यह हमारा हैंडल है ठीक है बहुत असान है और अगर पूरा वीडियो देखोगे तभी आप गन बना पाओगे वाइदवे आप गन नहीं बना पाओगे क्योंकि जो मैंने छोटी-छोटी बाते बताई है ना इस सारी नोट करने पड़ेगी ठीक है और क एक बार इसका ब्लास्ट हो जाएगा तो यह थोड़ी गर्म हो जाएगी थोड़ा और दो पांच मिन्त रुख जाना ठीक है उसके बाद फिर लगाना और फिर जो प्रसेस मेंने किया था कारबाइट डालना चोटा साही टुकड़ा डालना इतना साही अगर बाहर निकालना इससे तुछ निकाल सकते हैं नहीं निकालना तब भी कोई बात नहीं ठीक है अब बाद राभी अब बाद राभी अब प्रस कुछ कुछ है को प्लुशन को याग निगी बस बीना प्लुशन के सारा का कितना खतनाक था रभी व्लॉग 7-7 बहुत जबरदस्त गर्न है यह आपको नाइट में भी दिखा दिया मैंने ठीक है और पूरा वीडियो जुरूर देखें और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें आज क्या वीडियो हमारा इतना ही तो बाई अरे एक सगीन आगे आपको नाइए तो बहुत जबरदस्त गर्न है यह बहुत अच्छी वीडियो बनाते है बागे इंजोए करते है आप भी सीखो बनाओ तेश चलाओ ठीक है चलो